तो आपको एक बात बता दूँ, चार सौ रुपये में मैंने नेक बैंड तो सुना था, लेकिन AirPods Pro पहली बार सुना हूँ, इसकी वजह से ये परचेस किया है। और साथ में मैं एक Apple प्रो का ओरिजिनल Apple प्रो के लिए जो case आता है वही case लेके आया हूँ। देखने वाला हूँ कि यहाँ पे ये फिट होता है कि नहीं। तो सबसे पहले हम इसका स्पेसिफिकेशन देखेंगे। तो यहाँ पे लिखा है वायरलेस चार्जिंग case और कुछ और डिस्क्रिप्शन जो कि ओरिजिनल में लिखा आता है। प्रोडक्ट हम चेक करेंगे। बॉक्स तो ओरिजिनल जैसा ही है, लेकिन लो क्वालिटी का बॉक्स है। और ये रहा एयरपॉड्स, ये रहा लाइटनिंग केबल, जो कि बहुत ही ज़्यादा घटिया क्वालिटी का लाइटनिंग केबल है, लेकिन काम चलाने के लिए सही है। यहाँ पे एक यूज़र मैनुअल मिलेगा आपको, जो कि चाइनीज़ लैंग्वेज में है। बॉक्स की क्वालिटी आप देख सकते हो कि बॉक्स की क्वालिटी देख के ही आपको थोड़ा बहुत अंदाज़ा लग जाता है कि प्रोडक्ट कैसी है। और यहाँ पे ये रहा AirPods Pro. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसकी पन्नी निकालेंगे। पन्नी निकालने के बाद ही हम क्वालिटी चेक करेंगे कि क्वालिटी कैसी है बॉडी की, और उसके बाद पता चलेगा कि ये प्रोडक्ट आप लोगों को परचेस करना चाहिए कि नहीं। और वेट में तो ठीक ठाक है, थोड़ा लो वेट है, लेकिन जो बॉडी की क्वालिटी है वो बहुत ही बढ़िया है। ऐसा लगता है कि चार सौ रुपया तो बॉडी के लिए उन लोगों ने इन्वेस्ट किया है। यहाँ पे ब्लू लाइट जल रहा है, यहाँ पे कोई भी लाइट का इंटीग्रेशन नहीं आ रहा है, और यहाँ पे ब्लू लाइट जल रहा है, मतलब चार्जिंग हो रहा है। जैसे ही हम यहाँ पे बाहर निकालते हैं तो आपको दिखा देते हैं क्वालिटी। क्वालिटी एकदम ठीक ठाक है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो डिज़ाइन भी परफेक्ट AirPods Pro जैसी है। यहाँ पे टच का सेंसर दिया गया है। अभी हम हमारे Apple के डिवाइस में चेक करेंगे कि यहाँ पे Apple के डिवाइस में ये कनेक्ट होता है कि नहीं होता है, ऑटो कनेक्ट। तो सबसे पहले मैं सेटिंग ओपन करूँगा और उसके बाद ब्लूटूथ। तो चलिए मैं वापस इसको इसमें रख देता हूँ डिवाइस में, case में। उसके बाद हम चेक करेंगे कि ये वाकई में कनेक्ट होता है कि नहीं होता, ऑटो कनेक्ट। तो दोस्तों यहाँ पे ऑटो कनेक्ट नहीं हो रहा है, आप देख सकते हो। ये मैंने ओपन किया और ये दोनों का दोनों मैंने बाहर निकाल दिए हैं। क्या नाम से पेयर होगा वो देख लेंगे। तो टी डब्ल्यू एस नाम से ये पेयर होगा, टी डब्ल्यू एस नाम से ये पेयर होगा। और आप क्वालिटी देख सकते हो, थोड़ी लो टाइप की क्वालिटी है, वेट में भी थोड़े लो है और क्वालिटी में भी थोड़े लो है। सिलिकॉन के ईयर टिप्स है, ठीक ठाक है ईयर टिप्स। और आप जैसे ही ओरिजिनल में आता है उसी टाइप का ये दिखाई देता है। अभी हम ये भी चेक करेंगे कि जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि कवर में ये फिट होता है कि नहीं, क्योंकि ये ओरिजिनल जैसे दिखने वाले हैं, तो कवर का कवर में फिट होता है कि नहीं वो भी देख लेते हैं। ये कवर है इसका AirPods Pro का।
तो हम अभी इसमें चेक करेंगे कि इसमें फिट होता है कि नहीं। तो वाकई में बहुत ही ज़बरदस्त फिटिंग हो चुका है, परफेक्टली फिटिंग हो चुका है दोस्तों, आप देख सकते हो। थोड़ा सा भी इधर का उधर नहीं है। और ऐसा मुझे फील हो रहा है कि मेरे हाथ में ओरिजिनल airpods Pro है जो कि चार सौ रुपये का है। ओरिजिनल airpods Pro चार सौ रुपये का। यहाँ पे बटन के टचो टच बटन आ चुका है, मतलब ओरिजिनल airpods Pro चार सौ रुपये का। अगर आप दिखावे के लिए भी आप अगर लेके जाओ कहीं पे तो सभी लोग को ऐसा ही लगेगा कि ये ओरिजिनल airpods Pro है। लाइटिंग इंटीग्रेशन यहाँ के बदले यहाँ पे है, ब्लू लाइट। लाइटनिंग केबल यहाँ से charge कर सकोगे। और ये button charging push, charging play के लिए। तो बटन तो काम कर रहा है और एयरपॉड्स भी काम कर रहे हैं। क्वालिटी भी आपको ओरिजिनल जैसी ही दिखाई दे रही है। वेट में थोड़े लो है और प्लास्टिक की क्वालिटी भी अच्छी है, not bad. जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि बर्ड्स का जो case है उसके पीछे चार सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट कर लिया कंपनी ने, और चार सौ रुपये में ऐसा प्रोडक्ट मिलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। तो दोस्तों ये airpods Pro चार सौ रुपये के आपको कैसे लगे कमेंट में ज़रूर से बताना। अगर ये आप लोगों ने परचेस किए हैं तो अब तक कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस वो भी कमेंट में मुझे बताइए। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.